नमस्कार दोस्तों, मैं सोनम जैन, आप सभी देख रहे हैं S J Sonam S J Sonam channel पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज की कहानी है गवार बीवी
भाग दो।
यदि आप सभी को मेरे द्वारा लिखी गई ये कहानी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि आप जानते हैं जब आप करते हैं वीडियो को लाइक तो मुझे मिलती है नई नई kahaniyan देखने के लिए प्रेरणा। और हाँ, बेल आइकन बटन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि उसी से मिलेंगे आप सभी को मेरी आने वाली हर कहानी की नोटिफिकेशन। कहानी को अपनों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। तो चलिए कहानी शुरू करते हैं।
कहानी के पहले भाग में हम सभी ने देखा पूजा मोहन का रिश्ता तय हो चुका था और जब उनकी शादी को पंद्रह दिन रह जाते तभी मोहन के पास एक कॉल आता और कहते कि आपने जिस नौकरी के लिए इंटरव्यू दिया था उसमें आपका सिलेक्शन हो चुका है, जिससे मोहन बहुत खुश होता। लेकिन मोहन जब यह बात मोहन और पूजा के माता पिता को बताता तो उनका कहना था कि पहले शादी हो जाए उसके बाद तुम्हें जहाँ जाना है वहाँ जाओ। लेकिन मोहन के पास शादी के दिन तक रुकने का वक्त नहीं था और जब ये बात पूजा को पता चलती तो वही अपने माता पिता को मनाती और कहती कि अभी हम सगाई कर लेते हैं, शादी तो एक वर्ष बाद का जो मुहूर्त है उसमें कर लेंगे। ना चाहते हुए भी पूजा और मोहन के माता पिता को उन दोनों की बात माननी पड़ती और वही सगाई करा देती। लेकिन जब मोहन शहर जाता तो उसे प्रिया नाम की लड़की से प्यार हो जाता और वही पूजा के माता पिता से कहता कि मैं आपकी गवार बेटी से शादी नहीं कर सकता, उसे अपनी बीवी नहीं बना सकता और वही पूजा के साथ अपना रिश्ता तोड़ देता और बहुत जल्द प्रिया से शादी करना चाहता था। जब यही बात पूजा को पता चलती तो वही अपने पिता से कहती कि उसे अब मोहन से मिलने के लिए जाना है। अब कहानी में आगे देखते हैं क्या पूजा के पिता पूजा को मोहन से मिलवाने के लिए ले जाएंगे और कहानी में आगे क्या क्या होने वाला है जानने के लिए कहानी के साथ आखिरी तक बने रहें। पूजा के पिता पूजा से कहते हैं, बेटी अब शहर जाने का और मोहन से मिलने का कोई फ़ायदा नहीं। मोहन तो धोखेबाज निकला, उसने तुझे धोखा दिया है। तब पूजा ने कहा, बापू यही तो जानना चाहती हूँ, आखिर उसने मुझे धोखा क्यों दिया? पैसों की लालच में? पूजा की दोस्त आरती ने आते हुए कहा, क्या कह रही है आरती, तू पैसों की लालच में? हाँ पूजा, पैसों के लिए जहाँ मोहन नौकरी करता है ना, वहीं मेरे भाई के दोस्त भी नौकरी करते हैं और उन्होंने मुझे बताया है कि मोहन जिस कंपनी में काम करता है उनके मालिक की बेटी है वही प्रिया, जिसे मोहन प्यार करता है और शादी करना चाहता है। प्रिया बहुत पैसे वाले बाप की बेटी है, तो सोच मोहन को भी तो पैसा मिलेगा ना, और सिर्फ और सिर्फ मोहन प्रिया के साथ शादी पैसों की लालच में ही आकर कर रहा होगा। नहीं मोहन लालची तो नहीं, पूजा ने कहा। अरे पूजा, सब कुछ जानकर भी अनजान क्यों बन रही है? आरती ने कहा। तू भी यह बात बहुत अच्छे से जानती है कि मोहन के तो
सपने शुरू से ही बहुत बड़े बड़े थे। तू ही तो कहती थी, मोहन कहता है कि एक दिन वह बहुत पैसा कमाएगा, उसके पास बड़ा घर होगा, बड़ी गाड़ी होगी और जब उसे यह सब कुछ प्रिया से शादी करने के बाद मिल रहा है तो वह प्रिया से शादी क्यों ना करे। तब पूजा ने कहा, हाँ मोहन के सपने ज़रूर बड़े थे, लेकिन वह हमेशा यही कहता था कि वह यह सब कुछ अपनी मेहनत से कमाएगा। उसने कभी भी यह नहीं कहा कि वह किसी और के पैसों पर अपना अधिकार जमाना चाहता है। तब आरती कहती, जब तक तो उसे भी पता नहीं था ना कि उसे इतनी बड़ी रौतरी रखने वाली है, और जब उसकी मुलाकात प्रिया से हुई होगी तो उसने एक ही पल में अपने सारे सपने साकार होते हुए देखे होंगे और उसने प्रिया को अपने प्यार के जाल में फंसाया होगा और अब वही लालची धोखेबाज उससे शादी कर रहा है। वैसे भी कोई भी लड़का प्रिया से शादी करने को क्यों मना करेगा? अरे मैंने तो यह तक सुना है, जब से प्रिया और मोहन की दोस्ती हुई है तब से मोहन बड़ी बड़ी गाड़ियों में घूम रहा है। प्रिया का मोहन की ज़िंदगी में आना किसी रौतली रखने से कम नहीं, और कोई भी अपनी इतनी अच्छी रौतली गवाएगा तो नहीं। और तू क्या लकी है, वही तुझे धोखा नहीं दे सकता। सच तो यही है पूजा कि उसने तुझसे कभी प्यार किया ही नहीं था। यदि तुझसे प्यार करता तो इस तरह सगाई होने के बाद तोड़ता नहीं। और तू ही बता, और कौन सी वजह हो सकती है मोहन की? और उसने खुद काका से कहा है कि वह तुझ जैसी कम पढ़ी लिखी गवार गांव की लड़की से शादी करना नहीं चाहता, बल्कि प्रिया की तरह शहर में रहने वाली पढ़ी लिखी लड़की से मोतर और सबसे ज़रूरी पैसे वाली लड़की से शादी करना चाहता है। तो अच्छा, अब तेरे लिए यही होगा कि तू यह सच स्वीकार ले कि मोहन ने तुझे धोखा दिया है और वह तुझसे शादी करना नहीं चाहता। तभी पूजा के पिता सुधीर जी ने कहा, बेटा आरती सच कह रही है, अब मोहन से मिलने का कोई फ़ायदा नहीं। और तू ही बता, शहर में हम मोहन को कहाँ ढूंढेंगे? तब पूजा ने कहा, बापू मेरी खुशी के लिए एक बार आप मुझे मोहन से मिलवा दीजिए। और आरती, तुमने ही तो अभी कहा है कि तेरे भाई के दोस्त उसी कंपनी में नौकरी करते हैं जहां मोहन नौकरी करता है, तो उनसे तो मोहन का एड्रेस मिल जाएगा ना। एक बार मुझे बस एक बार मोहन से मिलवा दे ना बापू, क्या आप मेरे लिए इतना नहीं करेंगे? आरती तू तो मेरी सबसे अच्छी दोस्त है, क्या तू मेरे लिए इतना नहीं करेगी? एक बार यदि मोहन मुझसे खुद कह देगा कि वह मुझसे शादी करना नहीं चाहता तो मैं इस बात पर विश्वास कर लूँगी। बस एक बार बापू मेरी बात मान जाओ ना। पूजा के पिता तैयार हो जाते। पूजा आरती से कहती, बस एक बार मोहन का एड्रेस लेकर आ जाना। आरती हाँ में जवाब देकर वहाँ से चली जाती।
पूजा सुधीर जी के साथ शहर के लिए निकल जाती। आरती के द्वारा उसे शहर में मोहन का एड्रेस मिल जाता। पूजा मोहन के एड्रेस पर जाती और दरवाजे की घंटी बजाती। मोहन दरवाज़ा खोलता। सुधीर जी और पूजा को देखकर मोहन आश्चर्यचकित रह जाता। मोहन ने कहा, अब आप लोग यहाँ क्यों आए हैं? मेरा आप दोनों से अब कोई रिश्ता नहीं है। अच्छा होगा कि आप दोनों यहाँ से चले जाएं, मेरा और अपना समय बर्बाद ना करें। और मोहन दरवाज़ा बंद करने लगता। पूजा दरवाज़ा पकड़ती और मोहन को रोकते हुए कहती, मोहन मैं यहाँ गांव से इतनी दूर सिर्फ तुमसे मिलने के लिए आई हूँ। मेरे कुछ सवाल हैं जिनके तुम्हें जवाब देने ही होंगे और अपने सवालों के जवाब लिए बिना मैं यहाँ से नहीं जाने वाली। जानती हूँ कि तुम व्यस्त होगे, इसलिए तुम्हारे लिए अच्छा होगा कि तुम मेरे सवालों के जवाब दे दो, फिर मैं यहाँ से चली जाऊँगी, तुम अपना काम कर लेना। मोहन ने कहा, तुम्हारे सवालों के जवाब देना मैं ज़रूरी नहीं समझता। पूजा ने कहा, तुम्हें मेरे सवालों के जवाब तो देने ही होंगे। क्या पूछना चाहती हो तुम मुझसे? मोहन ने अंदर जाते हुए कहा। मोहन के पीछे पूजा और सुधीर जी भी जाते। पूजा ने कहा, जब तुम शहर नौकरी करने के लिए आए थे ना, तब तुमने मुझसे एक बात कही थी कि मेरी जगह तुम्हारी ज़िंदगी में कोई नहीं ले सकता। बस मैं इतना जानना चाहती हूँ कि प्रिया ने वही जगह कैसे ले ली? क्या तुमने उस वक्त झूठ बोला था या आज झूठ बोल रहे हो? तब मोहन कहता है, उस वक्त मैं प्रिया से नहीं मिला था और जब मैं प्रिया से मिला तो मुझे समझ में आ गया कि मेरी ज़िंदगी में सिर्फ प्रिया की जगह है। प्रिया ही वही लड़की है जो मेरी जीवन साथी बन सकती है। और तुम ही जरा सोचो, तुम हो गांव की गंवार और यदि मैं तुम्हें शहर शादी कर कर लेकर आया तो मेरी क्या इज्जत रह जाएगी, सब मुझ पर हंसेंगे, इसलिए मैं तुमसे नहीं प्रिया से शादी करना चाहता हूँ। मिल गए तुम्हें तुम्हारे सवालों के जवाब, अब तुम जा सकती हो। नहीं, अभी नहीं मिले मुझे मेरे सवालों के जवाब। ना जाने क्यों मुझे लगता है कि तुम हमसे झूठ बोल रहे हो। पूजा कहती, कोई और वजह है जिस वजह से तुम प्रिया से शादी करना चाहते हो? मोहन ने कहा, देखो पूजा, तुम्हारी इन बातों में आकर मैं तुमसे शादी नहीं करूंगा और मुझे बहलाने की कोशिश मत करो। मैंने अपना निर्णय ले लिया है, मैं सिर्फ और सिर्फ प्रिया से शादी करना चाहता हूँ। तुम मुझसे चाहे जितनी बार पूछ लो, लेकिन मेरा एक ही जवाब होगा कि मैं तुमसे नहीं प्रिया से शादी करना चाहता हूँ और प्रिया से ही शादी करूँगा। तभी सुधीर जी ने कहा, बेटा कहा था ना तुझसे, मोहन एक लालची और स्वार्थी इंसान है जिसे ना ही दूसरों की भावनाओं की कदर है और ना ही रिश्तों की। जिसने अपने पिता की नहीं सुनी वह हमारी क्या सुनेगा। अब मैं अपनी और तेरी और बेइज्जती नहीं करा सकता। बेटी चलो यहाँ से। सुधीर जी ने पूजा का हाथ पकड़ते हुए कहा। तभी पूजा मोहन से कहती, तुम मुझसे शादी करना नहीं चाहते हो? मोहन ने कहा।
कितनी बार एक ही बात कहूँ? हाँ हाँ नहीं करना चाहता मैं तुमसे शादी। पूजा ने मोहन का हाथ पकड़ा और अपने सिर पर रखते हुए कहा, खाओ मेरी कसम और कह दो कि तुम प्रिया से प्यार करते हो और मुझसे शादी करना नहीं चाहते। मोहन ने अपना हाथ हटाते हुए गुस्से में कहा, बस पूजा, बहुत हो गया तुम्हारा ड्रामा। तुम्हें क्या लगता है तुम ये फालतू की बातें करोगी तो मैं अपना फैसला बदल लूँगा? मैं तुमसे शादी करने के लिए हाँ कर दूँगा। तुम चाहे जितनी बार पूछ लो, लेकिन मैं तुमसे नहीं, प्रिया से ही शादी करूँगा। और बहुत देख लिया मैंने तुम्हारा ड्रामा। अच्छा होगा कि तुम अपने पिता के साथ यहाँ से चले जाओ। तब सुधीर जी कहते हैं, बेटी बस तेरी इच्छा थी इसलिए मैं तुझे यहाँ लेकर आया, वरना मैं तेरा इतना अपमान तो कभी बर्दाश्त ना करूँ। पूजा का हाथ पकड़ते हुए सुधीर जी पूजा को वहाँ से ले जाते। मोहन ने सोफे पर बैठते हुए कहा, हाँ पूजा, तुमने सही कहा, मैं यह शादी मजबूरी में कर रहा हूँ और खो जाता उन यादों में जब वह शहर आया था। मोहन ने आते ही साथ नौकरी ज्वाइन कर ली। मोहन मन लगाकर काम कर रहा था। मोहन बातों में बहुत होशियार था,
इसलिए जल्द ही उसकी किसी से भी दोस्ती हो जाती और मोहन की मीठी मीठी बातें प्रिया को पसंद आने लगी। और एक दिन प्रिया ने मोहन से कहा, तुम मुझसे मैडम नहीं प्रिया भी कह सकते हो, क्या मैं तुम्हारी दोस्त बन सकती हूँ? मोहन ने हाँ में जवाब दे दिया। अब मोहन प्रिया की बातें होने लगती, वह दोनों एक दूसरे से मिलने लगे। प्रिया मोहन से प्यार करने लगी और एक दिन प्रिया मोहन से कहती, मोहन मैं तुमसे प्यार करती हूँ, तुमसे ही शादी करना चाहती हूँ। तब मोहन ने कहा, प्रिया जी यह नहीं हो सकता, मेरी सगाई हो चुकी है। जब नौकरी पर आया था उसके पहले मेरी पूजा से सगाई हो गई थी और सच यही है कि मैं पूजा के सिवा किसी और से शादी नहीं कर सकता। मैंने उससे वादा किया है कि उसकी जगह मेरी ज़िंदगी में कोई नहीं रह सकता। मोहन का ये जवाब प्रिया का दिल तोड़ देता और प्रिया वहाँ से अपने घर जाती। उस दिन से प्रिया ने ऑफिस जाना छोड़ दिया, उसका किसी भी चीज़ में मन नहीं लगता। प्रिया की यह हालत उसके पिता से नहीं देखी जाती और जब उन्हें इसका कारण पता चलता है तो वह मोहन से कहते, मेरे पास बहुत पैसे हैं और मैं हमेशा अपनी बेटी की खुशी ही चाहता हूँ। तुम मेरी बेटी से शादी करोगे तो जिस कंपनी में तुम काम कर रहे हो उसके ही मालिक बन जाओगे। लेकिन मोहन ने मना कर दिया। मोहन मन ही मन सोचता कि अब यह नौकरी भी छोड़ दूँगा, कहीं और मुझे नौकरी मिल जाएगी। मोहन नौकरी छोड़कर गांव वापस आना चाहता था कि उसी समय उसके पास फ़ोन आता कि मोहन की छोटी बहन उसकी चाची की लड़की की तबीयत अचानक से बहुत ख़राब हो गई है, डॉक्टरों ने ऑपरेशन करने के लिए कहा है और उसके लिए बहुत पैसे चाहिए। मोहन के पास इतने पैसे नहीं थे और ना मोहन का परिवार इतने पैसे वाला था कि एक ही दिन में इतने पैसों का इंतजाम कर सके। इसलिए मोहन प्रिया के पिता अपने बॉस के पास जाता तो उनकी एक शर्त होती कि पैसे तुम्हें मैं दे दूँगा, लेकिन तुम्हें मेरी बेटी से शादी करनी होगी। तुम्हें प्रिया से कहना होगा कि तुम पूजा से नहीं उससे ही प्यार करते हो और तुम पूजा से शादी अपने परिवार की ज़ोर ज़बरदस्ती के कारण कर रहे थे, लेकिन अब तुम्हें एहसास हो गया है कि तुम प्रिया से प्यार करते हो। मोहन अपने बॉस के बात मान जाता और प्रिया से शादी करने के लिए हाँ कर देता। मोहन वह पैसे अपने परिवार वालों को दे देता, कहता कि किसी दोस्त ने उसकी मदद की है। धीरे धीरे उसके सारे पैसे लौटा देगा। ऑपरेशन सफलतापूर्वक होता है और मोहन की चाची की लड़की सही सलामत होती। मोहन गाँव में अपने माता पिता और चाचा चाची के साथ रहता था। मोहन के अपने सगे कोई भाई बहन नहीं थे, इसलिए अपनी चाची की बेटी संजना को वह अपनी सगी बहन की ही तरह प्यार करता था और हर साल राखी बंधवाता और उससे वादा करता था कि मैं तेरा हमेशा ख्याल रखूँगा, तुझ पर कोई आँच नहीं आने दूँगा। शायद इसी वजह से मोहन ने पूजा को बुलाकर संजना की ज़िंदगी बचाना सही समझा और प्रिया से शादी करने के लिए हाँ कह दी। कुछ दिनों बाद मोहन प्रिया से कहता, प्रिया मुझे एहसास हो चुका है कि मैं सिर्फ और सिर्फ तुमसे प्यार करता हूँ। प्रिया ने कहा, लेकिन तुम्हारी सगाई तो हो चुकी है। मोहन ने कहा, वही सगाई तो मुझे परिवार वालों की ज़ोर ज़बरदस्ती के कारण करनी पड़ी, लेकिन अब मैं सिर्फ तुमसे ही प्यार करता हूँ और तुमसे ही शादी करना चाहता हूँ। सच में मोहन? प्रिया ने पूछा। मोहन ने सिर हिलाकर हाँ में जवाब दिया। प्रिया बहुत खुश थी, इसलिए शायद मोहन की आँखों के आँसू भी ना देख सकी। प्रिया
पहले की तरह ज़िंदगी जीने लगी और बहुत खुश रहने लगी थी, जिससे प्रिया के पिता भी खुश थे। इस सब में दुखी था तो सिर्फ मोहन कि उसका परिवार पूजा पूजा के परिवार अब उससे नफरत करने लगा था। उसके माता पिता से बात नहीं करते। पूजा भी मोहन को अब भुलाना चाहती थी। मोहन ने अपने परिवार को सच इसलिए नहीं बताया था क्योंकि वह अपने परिवार को परेशान करना नहीं चाहता था। तभी मोहन के गेट खटखटाने की आवाज़ आती। मोहन अतीत में डूबा हुआ था। प्रिया अंदर आकर मोहन से कहती, मोहन कहाँ खोए हुए हो? मैं कब से गेट बजा रही हूँ, लेकिन तुम मेरी बात नहीं सुन रहे हो। दरवाज़ा खुला क्यों छोड़ा है और इस तरह क्या सोच रहे हो? मोहन ने आँखों के आँसू पोंछते हुए कहा, कुछ नहीं। तुम रो रहे हो? प्रिया ने कहा। नहीं, मोहन ने कहा, आँख में कुछ चला गया था। तो मुझसे कुछ छुपा रहे हो ना? नहीं, मोहन ने कहा। झूठ क्यों बोल रहे हो? प्रिया ने पूछा। मोहन, मैं सब कुछ जान चुकी हूँ, मोहन ने कहा। तुम क्या कहना चाहती हो? मैं कुछ समझा नहीं, प्रिया ने कहा। मुझे सब कुछ सच सच पता चल गया है। मोहन मोहन ने कहा, किस बारे में? प्रिया कहती, यही कि तुम मुझसे आज भी प्यार नहीं करते और तुमने मुझसे शादी करने के लिए हाँ क्यों कहा? मैं कुछ समझा नहीं, मोहन ने कहा। तब प्रिया ने कहा, मैंने अपने पापा और मैनेजर की सारी बातें सुन ली हैं और उनकी बातों से मुझे सब कुछ सच सच पता चल गया है। तुमने मेरे पापा के कहने पर मुझसे शादी करने के लिए हाँ कहा। सच तो यही है कि तुम आज भी पूजा से ही शादी करना चाहते हो ना?
मोहन ने कहा, वही सब पुरानी बातें हैं, अब मैं तुमसे ही शादी करना चाहता हूँ। पर प्रिया ने कहा, अब मैं तुमसे शादी करना नहीं चाहती और मैं तुम्हारे परिवार को ही सच बता दूँगी। तब मोहन कहता, लेकिन तुम्हारे पिता? प्रिया ने कहा, मैंने उनसे बात कर ली है और कह दिया है पैसों से आप मेरे लिए सब कुछ खरीद सकते हैं, लेकिन मोहन को नहीं। तभी प्रिया के पिता ने आकर कहा, मैं तो अपनी बेटी की खुशी चाहता था, इसलिए भूल गया कि शादी ज़ोर ज़बरदस्ती से नहीं होती। उसकी उसके बाद प्रिया मोहन के साथ गांव जाती और गांव जाकर प्रिया मोहन के और पूजा के परिवार को सब कुछ सच सच बता देती। सच जानने के बाद मोहन के पिता ने कहा, मुझे विश्वास था कि मेरा बेटा मुझे धोखा नहीं दे सकता। पूजा ने कहा, मैं जानती थी कि तुम मुझसे झूठ बोल रहे हो। और उसके बाद पूजा और मोहन की शादी शुभ मुहूर्त पर धूमधाम से होती, जिसमें प्रिया भी शामिल थी। कहानी यदि पसंद आई है तो अपनों के साथ शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। Thanks for watching.